बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers and welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं Arvi और Chicken ka salan. बहुत डिफरेंट तरीके से मैं आपको गाइड करूंगी कि किस तरह से हम इसे अच्छे से वॉश करके इसकी चिपचिपाहट को ख़त्म कर सकते हैं और इसे बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बना सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त और टेस्टी बनता है। तो चलते हैं हम इसे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैंने तीन पाव Arvi ली है, इसको मैंने छील लिया है। अब हम इसकी सेंटर से कटिंग कर लेंगे। दो पीस में इसके इस तरह से कटिंग करूँगी। आप चाहें तो आप इसके चार पीस भी बना सकते हैं, आप अपने हिसाब से कटिंग कर लें। अब मैं इसको एक बाउल में शिफ्ट करूँगी और इसके ऊपर दो चम्मच के करीब नमक लगाऊंगी। आप नमक की जगह आटा भी लगा सकते हैं। तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए इसे हल करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे नमक के साथ और पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद हाथों को ग्लव्स चढ़ाकर इस तरह से इसे मल लें। अगर आप ग्लव्स नहीं चढ़ाएंगे तो आपके हाथों पर खारिश हो सकती है। इस तरह से इसे मस लेंगे और इसके बाद अच्छी तरह से इसे वॉश कर लेंगे। देखें काफ़ी हद तक इसकी जो चिपचिपाहट है वो ख़त्म हो चुकी है। अब यहाँ पर एक कढ़ाई में मैंने एक कप कुकिंग ऑयल का गरम कर लिया था और इसमें दो अदद मैंने प्याज ग्राइंड कर कर डाल दिए हैं। ग्राइंड मैंने इसलिए किए हैं क्योंकि इससे मसालेदार ग्रेवी बनेगी, बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से इसे इस तरह से फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन जो है वो दूर हो जाए। फ्राई हो चुका है हमारा प्याज, तो हम इसके अंदर Chicken को शिफ्ट कर देंगे और साथ ही इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल देंगे, तकरीबन एक चम्मच। अच्छी तरह से प्याज के साथ हम Chicken को फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन जो है वो दूर हो जाए, इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। इसके बाद हम इसके अंदर अदरक, लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट ऐड करेंगे और अच्छी तरह से इसे तल लेंगे ताकि अदरक और लहसुन की जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। हरी मिर्चें मैंने इसलिए ऐड की हैं ताकि बहुत ही ज़बरदस्त सा टेस्ट आए। देखिए हम इसे फ्राई करते जा रहे हैं और इसका कलर चेंज होता जा रहा है। फ्राई हो चुका है हमारा अदरक और लहसुन। अब हम इसके अंदर Arvi ऐड करेंगे। इस स्टेज पर हमने इसे अच्छी तरह से तल लेना है। Chicken और Arvi को एक साथ हमने तलना है ताकि इसकी जो बाकी चिपचिपाहट है वो भी ख़त्म हो जाए। देखिए हम इसे फ्राई करते जाएंगे तो इसकी चिपचिपाहट जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। अब हम इसके बाद इसके अंदर टमाटर की प्योरी ऐड करेंगे। दो अदद टमाटर को भी मैंने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया था। अच्छी तरह से इसको चम्मच की मदद से मिक्स करते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। आप इस मेथड से पकाएं, इंशाअल्लाह ताला आपका Arvi Chicken जो है वो बहुत मज़े का बनेगा। अब हम इसके अंदर एक चम्मच के करीब हल्दी और एक चम्मच ही सुरख मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्चों को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसे भूनते जाएंगे ताकि इसका कच्चापन जो है वो दूर हो जाए। अब हम इसके अंदर एक बड़ी इलायची, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और एक अदद लौंग ऐड करेंगे और अच्छी तरह से इसकी बुनाई करेंगे ताकि इसके अंदर खुशबू अच्छे से आ जाए। देखिए ग्रेवी कितनी ज़बरदस्त बन रही है। अब इस स्टेज पर हम इसके अंदर एक स्पून भरकर सूखा धनिया पाउडर ऐड करेंगे, इससे खुशबूदार सालन बनता है। अच्छी तरह से इसकी बुनाई करेंगे कुकिंग ऑयल ऊपर आने तक। खूब अच्छी तरह से भुने। अब हम इसके अंदर दो से तीन अदद हरी मिर्चें ऐड कर देंगे। सालन जो है हमारा अच्छी तरह से वो भुन चुका है। देखिए कुकिंग ऑयल ऊपर आ गया है तो एक गिलास में इसके अंदर पानी का ऐड करूँगी और इसको थोड़ी देर के लिए पकने दूँगी। अगर आप इसका पतला शोरबा बनाना चाहते हैं तो आप दो गिलास पानी ऐड कर सकते हैं। पानी हमारा पक चुका है, इसका कच्चापन जो है वो निकल चुका है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। देखिए इस तरह से हमारी ग्रेवी जो है ज़बरदस्त सी वो रेडी हो चुकी है। आप इसकी थिकनेस देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त आई है, क्योंकि हमने तमाम मसाले जो हैं ग्राइंड करके डाले थे। थोड़ा सा यहाँ पर मैं गरम मसाला इसके ऊपर छिड़क दूँगी और हरा धनिया इसके ऊपर डाल देंगे। दो मिनट के लिए हम इसे कवर करेंगे ताकि अच्छे से इसके अंदर खुशबू आ जाए। दो मिनट के बाद हम चेक करेंगे तो हमारा सालन जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में शिफ्ट कर देंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, साथ दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपको बर वक्त मिल सके। देखिए माशाल्लाह से कितनी ज़बरदस्त और डिलीशियस ग्रेवी बनी है। ये दिखने में जितनी अट्रैक्टिव है, खाने में इससे भी ज़्यादा मज़े की है। अगर आपको recipe पसंद आई है तो अगेन एक छोटा सा लाइक कर दें। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला किसी बहुत ही मज़े की और यूनिक सी recipe के साथ। दुआ में याद रखिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।